देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में YT studio app open करना है। अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया है तो आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सबसे नीचे में कमेंट सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। और इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। लेकिन यहाँ पे कितने सारे फीचर्स मिलते हैं आपको, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपके सामने आ रहा है सबसे पहले पब्लिश। पब्लिश का मतलब क्या है वो देखिए, पहले इस पर क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे है, एक है पब्लिश, एक है हेल्ड फॉर रिव्यू। तो पब्लिश का मतलब ये होता है वैसे कमेंट जो कि आपके चैनल पे पब्लिश हो चुके हैं, मतलब आपके वीडियो पे, वो यहाँ पे दिखा रहा है। और एक है held for review. Held for review कौन सा होता है, कुछ कमेंट्स स्पैमर टाइपर्स टाइप से होते हैं। अगर आप सेटिंग से इसको लगा के रखते हैं तो फिर वो सब जो है यहाँ पे दिखता नहीं है, वो हाइड होते हैं। तो वो है हेल्प फॉर रिव्यू। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऐसा कोई कमेंट होगा तो दिख जाएगा, फिलहाल यहाँ पे नहीं है। और ऐसा कोई अगर कोई कमेंट करता है, अगर आप उसको वहाँ पे वेरीफाई नहीं करते हैं तो 60 दिनों के बाद वो ऑटोमेटिक रिमूव हो जाता है। तो फिलहाल यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। तो अब देखिए ये तो आपको हेल्प फॉर रिव्यू पता चल गया। अब आते हैं इसके बाद, देखिए इसके आगे है आई हैव नॉट रिस्पॉन्डेड, इस पर क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे है पहला I have not responded, second है आई हैव, यहाँ पे सॉरी आई रिस्पॉन्डेड। मतलब कि अगर किसी कमेंट को आपने रिप्लाई दिया है तो वो आई रिस्पॉन्डेड आ जाएगा, और रिप्लाई नहीं किया है तो आई हैव नॉट रिस्पॉन्डेड आ जाएगा। आई हैव नॉट रिस्पॉन्डेड पे क्लिक करेंगे तो आपको वही कमेंट दिखेगा जिसमें आपने रिप्लाई नहीं किया होगा। इसके बाद आता है सर्च। सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मतलब कोई यूट्यूबर ऐसा है जिसको आप जानते हैं कि आपका वीडियो देखता है, उसने कमेंट किया है या नहीं, उसको आपको चेक करना है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ से मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ से आपको यही दिखा देता हूँ चेक करके। तो चलिए हम इसको सर्च करते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए मैंने सर्च किया तो यहाँ पे दिखा रहा है। चलिए मैं आपको और दिखा देता हूँ, क्योंकि इस नाम से तो आपको सर्च यहाँ पे दिखा ही रहा है, तो शायद आप सोचेंगे कि ये मैं गलत दिखा रहा हूँ। चलिए अब मैं यहाँ पे आपको रवि नाम से सर्च करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने रवि नाम से किया तो रवि नाम से देखिए जितने भी कमेंट्स हैं आपको यहाँ पे दिखने स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये सर्च करने के लिए होता है पर्टिकुलर यूट्यूबर्स का। और इसके बाद आते हैं कॉन्ट ये contains questions. इसमें यह है कि आप कोई क्वेश्चन यहाँ पे होता है, जैसे कोई यूट्यूबर क्वेश्चन टाइप करता है वो आपको यहाँ दिखाता है। तो फिलहाल किसी यूट्यूबर ने मुझसे कोई क्वेश्चन नहीं किया इसलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। चलिए इसको छोड़ते हैं। अब इसके बाद आगे आते हैं, ये है public Subscribers.
ऐसे यूट्यूबर्स जिन्होंने अपने Subscribers को पब्लिकली किया हुआ है, उन्होंने अगर कमेंट किया होगा तो वो यहाँ पे दिखाएगा। जैसे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो देखिए यहाँ पे वैसे ही कमेंट शो होगा जिनके Subscribers public हो मतलब है, मतलब जिनका Subscribers दिखाई देता है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे चैनल जिनके Subscribers public है दिख रहे हैं उन्हीं का कमेंट आपको दिखेगा, जिनका Subscribers हाइड किया हुआ है उनका कमेंट आपको यहाँ पे नहीं दिखने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो अब चलिए हम इसको छोड़ देते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट पे Subscribers count. तो यहाँ पे क्या है कि जिनके यहाँ पे आपके पास ऑप्शन कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः। तो देखिए पहला ऑप्शन जो है जिनके सब्सक्राइबर सौ से कम है उन इस पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ उन्हीं का कमेंट आपको यहाँ पे दिखेगा। देख लीजिए यहाँ पे ये दिखा रहा है। अब इसको हम फिर से क्लिक करते हैं और वन के करते हैं तो जिनके सब्सक्राइबर सौ से ऊपर होंगे लेकिन एक हज़ार से कम उनके दिखेंगे कमेंट। अब देखिए यहाँ पे आ चुका है। अब देखिए इसके बाद हम फिर से क्लिक करते हैं और यहाँ पे टेन के पे करेंगे तो जिनके Subscribers एक हज़ार से ज़्यादा है लेकिन दस हज़ार से कम है उनका दिखेगा। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे ये आ जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे ये इस तरीके से आ जाता है आपका। और अभी चलिए अभी यहाँ पे हम हंड्रेड के वाले पे करते हैं तो कोई नहीं आ रहा है, मतलब हंड्रेड के Subscribers वाले किसी भी यूट्यूबर्स ने कमेंट्स नहीं किया है। चलिए इसको भी हम छोड़ देते हैं। ये लास्ट था, इसके आगे कुछ नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः तरीके से आपको कमेंट्स में यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन मिलता है। अब ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे इकट्ठा भी दिखा देते हैं करके। देखिए यहाँ पे आपको ये वन जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे इकट्ठा मिल जाता है। देखिए comment type पहला यहाँ पे है, दूसरा रिस्प, ये Response status है, तीसरा search for, चौथा यहाँ पे कंटेंट्स है, पांचवा ये है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से मिल जाता है। तो ये था कमेंट फीचर्स कि YouTube में जितने भी कमेंट्स होते हैं कैसे कैसे फ़िल्टर करना है, कहाँ पे क्या यूज होता है, सारा कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। कुछ भी समझने में प्रॉब्लम आ रही होगी तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, हम आपको वहाँ पे रिप्लाई करेंगे। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर रेगुलर YouTube से रिलेटेड जेन्युइन वीडियोस मिलती है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नए वीडियो नेटवर्क से, तब तक के लिए धन्यवाद।